वोट अधिकार होते हैं, अगर हिंदू दो लोग हैं तो मुस्लिम भी दो ही लोग रहे वोट दे।
क्या कुछ बातें होंगी वो हम जान लेते हैं। और कई महत्वपूर्ण
निश्चित रूप से जिस तरह भाड़ा समानता का अधिकार हुआ था, उस तरह वोट समानीकरण, भाड़ा समानीकरण इस देश में हुआ था, तो वोट समानीकरण हो, जहां लोग मूलवासी भारत के समाज की जनसंख्या कम हो गई है, वहां उनको वोट दे करके, एक्स्ट्रा वोट दे करके उस असंतुलन को पाटा जाए।
हैं कि मुस्लिम
निश्चित रूप से ललन बाबू का बयान एक हजार प्रतिशत सही है। ललन बाबू ने जो कहा है, बिहार के मुस्लिम बंधुओं को विकास से कुछ लेना देना नहीं है, वो वक्फ बोर्ड और कब्रिस्तान तक ही इक्कीसवीं सदी में भी सोच रहे हैं, ये दुखद है।
संभल में जो घटना घटी उस पर क्या कहेंगे बचौल जी?
संभल ही नहीं, अगर जो भी कानून और व्यवस्था के साथ खिलवाड़ करेगा उसके साथ गोली बंदूक से ही जवाब दिया जाएगा।
लेकिन राम गोपाल यादव कह रहे हैं कि पुलिस ऐसी कार्रवाई करेगी तो पत्थरबाजी होगी भी।
राम गोपाल यादव तो वो चूंकि बुरी तरह पराजित हुए हैं, इसलिए उनका बौखलाहट में दिया गया बयान है। जो भी कानून व्यवस्था को तोड़ेगा, सख्ती से निपटेगी सरकार।
कांग्रेस को लगता है कि ईवीएम के चलते बीजेपी जीती है, वहाँ ईवीएम हैक कर लिया गया महाराष्ट्र में।
आ, आ, आ झारखंड पर क्यों नहीं बोलती है? उसको सोचना चाहिए। उनचालीसवीं हार है उन्नीस से लेकर के अभी तक, क्या बोलेंगे? कुछ भी बोलना है, जनता का दिल जीतना पड़ता है राजनीति में। ये शाह शहनशाह और शहजादे वाले रोल से अब बिहार और देश की जनता नहीं उनको वोट देने वाली है।
कैसी तैयारी है आज की?
आज विपक्ष जो भी शंका या समाधान या प्रश्न जो भी उठाएगा उसका समुचित उत्तर दिया जाएगा सरकार की तरफ से।
पिछले बार नेता प्रतिपक्ष नहीं थे, क्या उम्मीद है प्रतिपक्ष के नेता इस बार आएंगे?
वही दर्शाता है कि लोकतंत्र के प्रति, बिहार में विधानसभा के प्रति, संसदीय लोकतंत्र के प्रति उनकी क्या कितनी आस्था है, वो उनके पिछले रिकॉर्ड को दर्शाता है।
तो।
अगर वो आएंगे तो अच्छा रहेगा, वाद विवाद का जगह है, सरकार उनके सारे प्रश्नों का जवाब देगी अगर वो सुनना चाहेंगे तो।
तो।